मैं उन लड़कियों में से थी जिन्हें अपने बिस्तर पर सोने का बहुत ज़्यादा शौक था। शायद इसकी वजह यह थी कि मैं अपने भाई बहनों में सबसे छोटी थी और हमेशा अपने माँ के पास ही सोती थी। भले ही मैं छोटी थी, लेकिन जब सब सो जाते और कमरे की रोशनी बंद हो जाती, तभी अगर माँ पापा को बुलाकर अपने पास आने को कहते तो मेरी आंखें खुल जाती थी। और जब मैं छोटी थी और माँ मुझे सुलाने के बाद पापा के पास जाती तो मैं जाग जाती और रोना शुरू कर देती। मुझे माँ के बिना बिल्कुल भी नींद नहीं आती थी और जब तक मैं माँ के चेहरे पर हाथ नहीं रख लेती, मुझे सुकून नहीं मिलता था। लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी और समझदार होती गई, माँ ने मुझसे कहा कि अब मुझे अपने बड़ी बहन के साथ दूसरे कमरे में सोना चाहिए। मैंने फ़ौरन इनकार कर दिया और माँ के सीने से चिपक गई। मैंने कहा कि नहीं, मैं तो बस आप ही के पास सोऊंगी और मुझे आपके बिना नींद नहीं आती। माँ एक ठंडी सांस लेकर कहती हैं कि बेशरम, तुझको ज़रा भी शर्म नहीं है। और उस वक्त मुझे इन बातों का मतलब समझ नहीं आता था, लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई, एक रात जो आवाज़ मैंने सुनी उसने मुझे हैरान कर दिया। और उस रात मैं अचानक जाग गई और जब माँ मुझे सुलाकर पापा के बिस्तर पर गई तो मैंने कुछ अनजानी आवाज़ें सुनी। पहले तो मैंने सोचा कि माँ का पल्लू पकड़ लूँ, लेकिन फिर चुपचाप आंखें बंद कर कर उन आवाज़ों को सुनने लगी और उन आवाज़ों ने मेरे कानों के आवाज़ सुर्ख कर दिया और मैं खामोशी से आंखें बंद करके आवाज़ें सुनती रही। और उसके बाद तो यह जैसे रोज़ का माहौल ही बन गया था और यह अनुभव मेरे लिए कुछ नया और अनोखा था जिसने मुझे बहुत जल्दी समझदार और परिपक्व बना दिया। शायद इसलिए क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा सोचती थी और हर बात की तह तक जाने की कोशिश करती थी। मुझे भी अब धीरे धीरे सम शर्म महसूस होने लगी थी, इसलिए मैंने खुद ही उस कमरे में सोना शुरू कर दिया जहां मेरी बहनें सोती थी। मुझसे बड़ी तीन बहनें और दो भाई थे। समय बीतता गया और सभी शादी की उम्र तक पहुंच गए। मेरे सभी भाई बहनों की मुझसे पहले ही शादियां हो गई और जब मेरी शादीशुदा बहनें किसी फंक्शन के लिए हमारे घर आती तो रात को छुप कर तीनों आपस में बातें करती और खूब हंसती। लेकिन जैसे ही मैं वहां पहुंचती तो सब चुप हो जाती और जब मैं उनसे पूछती कि क्या बातें हो रही है तो वह मुझे कहती कि तुम अभी छोटी हो जाओ। हालांकि मैं 18 साल की हो चुकी थी, लेकिन वह मुझे अभी भी बच्ची ही समझती थी। और अब धीरे धीरे मैं इतनी चतुर हो गई कि जब भी मेरी बहनें आती तो मैं जानबूझकर सोने का नाटक करती और उनके बीच बिस्तर पे सो जाती और फिर वह तीनों बैठकर चटकारे लेते हुए आपस में बातें करती, जो कि पति पत्नी के बीच रात के अंधेरे में होती है। मेरी तीनों बहनें हमेशा आपस में सब कुछ साझा करती थी और साथ मिलकर शरारतें करती थी और मैं भी उनकी बातें सुनती थी और खुद को संयमित रखने की कोशिश करती थी।
शादी के बाद की ज़िंदगी खुशियों से भर जाती है, यह बात मैं जान चुकी थी, इसलिए मेरे दिल में भी एक हलचल मचने लगी थी और मैं सोचने लगी कि काश मेरी भी शादी हो जाए और मेरा भी एक पति हो और वह मेरे साथ भी वही सब करे जो मेरी बहनों के साथ होता है। शादी के बाद यह सब जायज़ हो जाता है और इसमें सुकून भी मिलता है और ये सोच सोच कर मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगता था। पढ़ाई पर ध्यान देने के बजाय मैं शादी के बाद की ख्वाब देखने लगी और हर रात एक अजीब सी बेचैनी मेरे रग रग में समा जाती थी और जब मैं कमरे में अकेली होती तो अपने मोबाइल पर इंटरनेट पर लड़के लड़कियों की रोमांटिक सॉन्ग देखती और फिर खुद को उस लड़की की जगह पे महसूस करती थी और मैं उस लड़के की जगह अपने भावी पति की कल्पना करती और सुकून महसूस करती थी। एक दिन मेरी बड़ी बहन घर आई हुई थी। भाभी और मेरी बड़ी बहन आपस में कुछ ऐसी बातें कर रही थी जिन्हें सुनकर मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही थी और मैं खुद पे काबू पाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अंततः मैं खुद को रोक नहीं पाई और रात को फिर से वही वीडियो देखने लगी और उसी वक्त मेरी बहन जाग गई और उसने मुझे ये सब करते हुए देख लिया। उसने मेरा मोबाइल छीन लिया और मेरे चेहरे पर एक थप्पड़ मार दिया। फिर गुस्से में बोली कि अपनी उम्र देख और अपने काम देख। मैं समझ नहीं पा रही थी कि तू पढ़ाई पर ध्यान क्यों नहीं दे रही थी। तू तो वक्त से पहले ही इन गंदे कामों में पड़ गई है और तुम्हें बहुत शौक है अपनी ज़िंदगी में किसी को शामिल करने का। तो देखती हूँ सुबह माँ से कहती हूँ कि तेरी यह बेटी एक दिन तेरा मुंह काला करके चली जाएगी। इससे पहले कि कुछ और बुरा हो इसको यहाँ से चलता करो। जब मेरी बहन को मेरी इस हरकत का पता चला तो मैं बहुत डर गई, रोने लगी और उससे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने लगी। नहीं दीदी, ऐसा कुछ नहीं है और मैं तो बस ऐसे ही देख रही थी। लेकिन उसने मुझे खूब डांटा और अगले दिन मेरी बहन ने मेरा मोबाइल वापस कर दिया, लेकिन यह वादा लिया कि अगर दोबारा इस तरह की बेकार वीडियो देखी तो अंजाम बुरा होगा। मैंने भी तौबा कर ली थी, लेकिन जब मैं कॉलेज जाती और अपने सहेलियों को उनके बॉयफ्रेंड के साथ गंदी बातें करते हुए सुनती तो फिर से मेरे अंदर वही भावनाएं जागने लगती। और मैं 18 साल की थी जब मेरी बहन ने एक बार फिर मुझे मोबाइल पर वही वीडियो देखते हुए देख लिया तो वह कहने लगी कि तुझे मना किया था ना, फिर भी नहीं मानी। लगता है कि तेरी जवानी कुछ ज़्यादा ही जोश दिखा रही है, चल अब मैं माँ को बताती हूँ। मुझसे रहा नहीं गया तो मैंने गुस्से में कहा कि हाँ, खुद तुम लोग शादी करके अपनी ज़िंदगी एंजॉय कर रहे हो।
और मुझे एक वीडियो भी नहीं देखने देती। इससे तो अच्छा है कि माँ से कह दो कि मेरी भी शादी करवा दो, मैं शादी लायक हो चुकी हूँ और घर के काम भी अच्छे से कर लेती हूँ और पढ़ाई लिखाई में भी मेरी ऐसी कोई कोई खास दिलचस्पी नहीं है। जब भी मैं कुछ कहती हूँ तो लोग मेरी माँ बनकर मुझे डांटने पे तुले रहते हैं। मेरी बहन ने मुझे थप्पड़ मारा और कहा कि क्या ज़माना आ गया है, जाओगी तो सीधी हो जाओगी, ससुराल में सिर्फ पति ही नहीं होता, ढेर सारी जिम्मेदारियां भी होती हैं और हम तो ससुराल की थकान लेकर मायके में आकर चैन की सांस लेते थे और रात को पति का मूड देखना पड़ता है, गुस्सा सहना पड़ता है और सुबह से ननद, देवरानी और जेठानी दिमाग खराब करती हैं। महंगाई और बिजली के बिल वैसे ही सर दर्द देने के लिए तैयार रहते हैं और तुम्हें अगर शादी आसान लगती है लेकिन ऐसा है नहीं। मेरी बहन ने मुझे बहुत समझाया लेकिन मैं कहाँ समझने को तैयार थी और मेरे लिए भी रिश्ता देखा जाने लगा और सबसे पहले जो रिश्ता आया वह मेरे भाभी के ख़ानदान का था। मेरी भाभी तो वैसे भी मुझे कोई ख़ास नहीं समझती थी और मुझे उस घर से निकालने के चक्कर में थी और जब लड़के की तस्वीर दिखाई गई तो वह बहुत ही हैंडसम था और उसे देखकर मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गई और उसके साथ शादी के बाद का ख्याल आते ही मेरे अंदर एक अजीब सी खुशी दौड़ने लगी और हमारे घर वाले सादगी पसंद थे, इसलिए हमारी शादी भी सादगी से होने वाली थी। शादी की तैयारियां शुरू हो गई और फिर वह दिन भी आ गया जब मैं मेहंदी लगाकर दुल्हन बन के बैठी थी। खानदान की सारी औरतें आकर मेहंदी की रस्में निभा रही थी और मैं भले ही गंभीरता से बैठी थी लेकिन अंदर से मेरे मन में खुशी की लहर दौड़ रही थी और अगले दिन मैं अपने पति के पास पहुंचने वाली थी और इस ख्याल से ही मेरे अंदर हलचल मच रही थी और मैं अनगिनत सपने सजा के रात बिताई और अगले दिन मेरे दिल में एक अजीब सी खलबली थी, लेकिन मायके को छोड़ने का दुख भी था। और जब मैं तैयार होने के लिए ब्यूटी पार्लर जा रही थी तो एक बार मुड़कर अपने उस घर को देखा जिसे छोड़कर मुझे जाना था और आज मुझे इस घर को छोड़ के हमेशा के लिए छोड़ने वाली थी। और जब मैं इस घर में वापस आती तो एक मेहमान के रूप में आती और आज इस घर में मेरा आखिरी दिन था। ये सोच के मेरी आंखों में आंसू आ गए। फिर मैं दुल्हन बन के शादी हॉल के लिए रवाना हो गई। शादी हो चुकी थी और मैं दुल्हन के रूप में सबसे ज़्यादा सुंदर लग रही थी। मेरा दूल्हा भी कुछ कम नहीं लग रहा था और लोग हमारी जोड़ी की तुलना चांद और तारों से कर रहे थे। शादी के बाद विदाई का समय आ गया और मैं अपने ससुराल आ गई। मेरी सास बेहद खुशमिजाज और आज़ाद स्वभाव वाली औरत थी और उन्हें देखकर कोई नहीं कह सकता था कि वह मेरी सास है, बल्कि वह अपने बेटे की बड़ी बहन लग रही थी और उनका व्यवहार ऐसा था कि मुझे भी खुशी थी कि शादी के बाद हम दोनों सास बहू नहीं बल्कि माँ बेटी बन के रहेंगे। जब मैं रुखसत होकर अपने ससुराल पहुंची तो मेरी सास ने साड़ी पहनी हुई थी और बाल खुले हुए थे और वह वाकई ही माँ कम और बड़ी बहन ज़्यादा लग रही थी। उन्होंने मुझे आकर कमरे में बैठाया। जब मैं बेड पर बैठी तो मेरी सास मेरे पास आकर बैठ गई और उन्होंने मेरा दुपट्टा थोड़ा पीछे करके ठीक किया और मेरी तरफ देख के कहने लगी कि तुम्हें देखकर तो मेरा बेटा पागल हो जाएगा, तुम बहुत सुंदर हो और अपने पति को सही तरीके से संभाल लोगी। ये सुनकर मैं शर्म से लाल हो गई और मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी सास मुझसे इस तरह की बातें कर सकती हैं। मैं मुस्कुराई तो वह कहने लगी कि अरे बहू, मुझे बाकी सासों जैसा मत समझो, मैं तुम्हारी दोस्त बन के रहूंगी और तुम मुझसे बिना झिझक कुछ भी शेयर कर सकती हो। उनकी बातें सुनकर मेरा मन हल्का हो गया और मुझे यकीन हो गया कि हमारा रिश्ता सास बहू से बढ़कर दोस्ती का होगा। और अगर सुहाग रात को लेकर मुझसे कुछ पूछना चाहती हो या कोई मसला है तो बताओ, फिक्र की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो पहले ही शर्म से पानी पानी हो चुकी थी और मैंने सोचा था कि मेरे पति बहुत रोमांटिक होंगे और मेरी सारी इच्छाएं पूरी करेंगे, लेकिन मेरी सास ने तो सोने पे सुहागा कर दिया। मैंने उन्हें मना किया कि ऐसी कोई बात नहीं है और मुझे कुछ नहीं पूछना, फिर भी वो मेरे पास आकर बैठ गई और वह धीरे से कानों में बताने लगी कि पहली रात को लड़कों को कैसे खुश किया जाता है। मैं अपने चेहरे पर हया की लाली सजाए उनकी बातें सुनती रही और कुछ देर बाद जब सासू माँ कमरे से बाहर गई तो मैंने बाहर से आवाज़ सुनी। सास अपने बेटे से कह रही थी कि बेटा, मेरी बहू को ज़्यादा तंग मत करना और अगर मुझे सुबह शिकायत मिली तो मैं अपनी बहू को एक महीने तक अपने पास बुला लूँगी। इस पर मेरे पति चुप थे और जब वह मेरे कमरे में आए तो मैं फ़ौरन सिर झुका के बैठ गई। मेरे पति मेरे सामने आकर बैठे और जैसे ही उन्होंने मेरा घूंघट उठाया तो मेरे हुस्न की तारीफ़ें करने लगे और उनकी तारीफ़ सुनकर मैं शर्म से मुस्कुराती रही। फिर उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर सोने की अंगूठी मेरे उंगली में पहना दी और फिर हाथ सहलाने लगे। मेरे भी जज्बात बेकाबू होने लगे और आखिर वह रात आ ही गई थी जिसका मैं कब से इंतज़ार कर रही थी। शायद ही कोई लड़की मुझसे ज़्यादा सुहाग रात के लिए बेताब हुई होगी, लेकिन जैसे ही मेरे पति मेरे करीब आए तो उनके फ़ोन पर एक कॉल आ गई और ये कौन था जो हमारी रात में खलल डाल रहा था। मेरे पति उस कॉल को देख कर गंभीर हो गए और वह फ़ोन से कान पे लगाकर बालकनी में चले गए और काफ़ी देर तक बातें करते रहे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वह किससे बातें कर रहे हैं।
मेरे मन में अजीब अजीब ख्याल आने लगे। मैं उठकर उनके पीछे गई, लेकिन तब तक वह फ़ोन बंद कर चुके थे। मेरा पति काफ़ी परेशान नज़र आ रहा था, तो मैंने पूछा कि क्या हुआ, सब ठीक तो है ना? तब उन्होंने कहा कि बॉस ने मुझे एजेंट के तौर पर दिल्ली जाने के लिए कहा है और सुबह सवेरे एक बहुत ज़रूरी मीटिंग थी, जिसके सारे दस्तावेज़ मेरे पास थे और यह प्रोजेक्ट भी मैंने ही तैयार किया था। और वैसे तो यह मीटिंग एक हफ़्ते बाद होने वाली थी, लेकिन जिस सर के साथ मीटिंग थी उन्हें रात में ही हर हाल में पुणे पहुंचना था, इसलिए मुझे दिल्ली के लिए निकलना पड़ेगा ताकि सुबह के लिए मैं मीटिंग में पहुंच सकूं। मेरे सारे अरमानों पे जैसे पानी फिर चुका था। सब जाग चुके थे और सास तो पहले से ही तैयार थी और ससुर ने भी ढीला ढाला सा लिबाज पहन रखा था। और वैसे भी यह मानने वाली बात थी कि दोनों ही अपने जवान बेटे के माता पिता होने के बावजूद खुद भी बिल्कुल जवान लगते थे। और मेरी सास नो, नो, जो ना जाने सुबह शाम सिर्फ गुलाब खाती थी और उनके चेहरे के चमक देख के लगता था कि मानो वह किसी रानी के समान हो। और जब मेरे पति ने बताया कि उन्हें इमरजेंसी में जाना पड़ेगा तो दोनों ही चिंतित हो गए और कहने लगे कि मत जाओ, तुम्हारी बीवी क्या सोचेगी, आज तुम्हारी शादी की पहली रात है और ख़ास रात है, मत जाओ। लेकिन मेरे पति ने कहा कि नौकरी चली जाएगी और उस रात का क्या है, हमें तो पूरी ज़िंदगी एक साथ गुजारनी है। मेरे पति जैसे तैसे समझा कर वहाँ से चले गए और मैं बस मुंह देखती रह गई। और मैंने उनका सामान पैक करने में मदद की थी। और जब वह एयरपोर्ट के लिए निकल चुके थे तो ससुर जी उन्हें छोड़ने गए। सास मेरे पास आकर बैठ गई और बार बार माफ़ी मांगने लगी, लेकिन मैंने कहा कोई बात नहीं, हो जाता है। और जब ससुर लौट के आए तो दोनों अपने कमरे में चले गए और मैं कपड़े बदल कर बिस्तर पर सोने के लिए लेट गई। अंदर से मैं बहुत बेचैन थी और सोच रही थी कि अब ये तीन दिन कैसे काटूंगी। खैर, जहाँ इतने साल निकाले हैं तो ये तीन दिन भी निकाल ही लूँगी। उस रात मैं सो गई और सुबह कुछ मेहमान मेरे मुंह दिखाई के लिए आए थे और हर कोई पूछ रहा था कि तुम्हारा पति कहाँ है, दूल्हे के बिना तो दुल्हन अधूरी होती है। और इस तरह की बातें सुनकर मैं शर्म से लाल हो रही थी। फिर मेरे मायके से मेरी बहनें और भाभियाँ आई और मेरी बहनें शरारत से पूछने लगी, बताओ कल रात क्या हुआ, या कुछ हुआ भी या उससे पहले भी तुम्हारा पति चला गया। मैंने गहरी सांस लेकर अपने आप को संभाल लिया और मेरी बड़ी बहन मेरे पास आई और ताली बजा के जोर से हंसी और उसने कहा कि जैसे को तैसा जितनी बेताबी तुम्हें थी, देखो तुम्हारे साथ क्या हुआ, मेरा तो बस नहीं चल रहा था, वरना अभी मैं तुम्हारा गला दबा देती। फिलहाल दो से तीन दिन बाद मेरे पति को वापस आना था, तो मुझे लगा कि ये तीन दिन पलक झपकते ही गुजर जाएंगे। और मैं अपने सास के साथ काफ़ी घुल मिल गई थी और उनके चेहरे पर इतनी चमक थी कि कई कुंवारी लड़कियां भी ऐसी चमक के लिए तरसती थी।
लेकिन मेरे पति मुझसे और दूर होते जा रहे थे और वह वह कहने लगे कि दो हफ्ते बाद आएंगे, जबकि मैं यहाँ सास ससुर की खूब सेवा कर रही थी। और उस दिन जब मेरी सास ने हमारे लिए चाय बनाई और लिविंग रूम में लाई तो मैं उनके पास ही बैठ गई और मैंने उनके चेहरे की ओर देखा और कहा कि अरे मम्मी जी, आप ऐसा क्या खाती हैं और आपको देखकर बिल्कुल भी नहीं लगता कि आप एक जवान बेटे की माँ हैं। इतनी चमक तो आजकल कुंवारी लड़कियों में भी नहीं होती। मेरी बात सुनकर सास हंसते हुए बोली कि अरे पगली, तेरे ससुर मुझसे इतनी मोहब्बत करते हैं और इस उम्र में भी मुझे पूरी रात सुकून और खुशी देते हैं, और जब औरतें इन सब चीज़ों के लिए तरसती हैं तो मेरे पास वह सब कुछ है, तो फिर क्यों ना मैं किसी जवान लड़की की तरह चमकती रहूं। सास की बात सुनकर मैं शर्म से लाल हो गई और उस रात मैं बेचैन होकर सो गई और कोशिश करती रही, लेकिन आधी रात को बेचैनी इतनी बढ़ गई कि पसीने से भीग गई और गला सूख गया। और मैंने देखा कि पानी का गिलास खाली था, इसलिए मैं किचन की ओर चल पड़ी। लेकिन तभी मुझे सास ससुर के कमरे से अजीब आवाज़ें सुनाई देने लगी और ये आवाज़ सुनकर मैं खुद को रोक नहीं पाई और उनके कमरे की तरफ बिना सोचे समझे दरवाजे के पास कान लगाकर बातें सुनने लगी। और जो आवाज़ें मैंने सुनी वो आवाज़ें सुनकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई। ये लोग बुजुर्ग हो चुके थे, लेकिन इस उम्र में भी ये सब कर रहे थे और मेरी सास उनसे कह रही थी कि मेरी उम्र का लिहाज कर लो, घर में एक जवान बहू है। लेकिन जो जवाब मेरे ससुर ने दिया उसे सुनकर मेरे पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई और मैं बिना पानी पिए वापस कमरे में जा चुकी थी। काफ़ी देर तक सोचती रही कि क्या जो मैंने सुना वह सच था या फिर मेरी गलतफहमी थी। मेरा ससुर अपनी बीवी से कह रहा था कि अरे क्या हो गया, वह कौन सी दूध पीती बची है, वह भी तो हमारे बेटे के साथ ये सब करने के लिए ही आई है और यह अलग बात है कि बेचारी अब तक ठंडी पड़ी है। ये सुनकर मेरे होश उड़ गए थे और मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि एक ससुर अपनी बहू को लेकर इस तरह की बातें भी कर सकता है। सुबह जब सास ससुर कमरे से बाहर आए तो मैं उनसे नज़रें मिलाने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी और मुझे ससुर से अजीब सा डर महसूस हो रहा था, क्योंकि अब मैं उनकी नज़रों का इशारा समझ चुकी थी और वह मुझे सर से पैर तक अजीब निगाहों से घूर रहे थे। और जब मैंने पति से बात करने की कोशिश की तो उन्होंने यही कहा कि बिजी हूँ, बहुत काम है और वापस आने में समय लगेगा। एक दिन सास का ब्लड प्रेशर बढ़ गया और कहने लगी कि बहू किचन में दवा रखी है, दवा दूध में घोल कर दे दे, उससे मुझे आराम मिलेगा। मैंने दूध का गिलास निकाला और उनकी ब्लड प्रेशर की दवा में डालने की बजाय उसमें नींद की दवा मिला दी, जिसे पीकर मेरी सास चकराने लगी और मैं उन्हें कमरे में लेटा आई। लेकिन अब घबराहट हो रही थी कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए। उसी वक्त मेरे पति का मेरे सास पे फ़ोन पे कॉल आया और उन्होंने कभी मुझे फ़ोन नहीं किया था। मैंने फ़ोन उठाया और जैसे ही कान से लगाया, पति ने कहा कि सुनो, अपनी बहू को बता दो कि मैं अब वापस नहीं आने वाला और मैंने यहाँ किसी और लड़की से चक्कर चला लिया है और वह मेरी बच्चे की माँ बनने वाली है और सुहाग रात को भी उसी ने मुझे फ़ोन करके दिल्ली बुलाया था और वह अमीर बाप की बेटी है और कह रही है कि अगर मैंने उससे शादी नहीं की तो वह मुझ पर केस कर देगी। यहाँ की पुलिस तो आप जानती ही हैं कि कितनी सख्त है और मजबूरी में मुझे दिव्या से शादी करके उसके बच्चे को अपनाना पड़ेगा और बदले में मुझे करोड़ों की दिव्या की जायदाद भी मिल जाएगी। तो फिर भला क्या रखा है आपकी उस बहू में। और मैं बहुत जल्द आप दोनों को भी यहाँ बुला लूँगा और सुकून की ज़िंदगी गुजारेंगे। बस किसी तरह इस नालायक बहू से पीछा छुड़ा लें। और यह सुनते ही मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। सारे सपने मिट्टी में मिल चुके थे और मैं अपनी सास को उस हालत में छोड़कर घर लौट आई। रो रो कर मैंने अपने माता पिता और भाइयों को सब कुछ बताया। वह तुरंत मेरे ससुराल पहुंचे और जमकर बहस हुई। मेरे सास ससुर ने यहाँ तक कह दिया कि एक बार संपत्ति मेरे बेटे के नाम हो जाए, फिर हम उसे भी छोड़ देंगे और दिव्या ही हमारी बहू रहेगी। लेकिन मेरे पिता ने साफ मना कर दिया और कुछ सालों बाद अदालत में केस चला और मेरे अपने पति से तलाक हो गया। कम उम्र में ही मैंने ये सब झेला। मेरी बहन सही कहती थी कि शादी के बाद बहुत कुछ ऐसा होता है जो एक लड़की के ज़िंदगी को पूरी तरह बदल देता है और जो मैं कभी हंसफुली और चुलबुली और भावुक हुआ करती थी, अब एकदम खामोश रहने लगी थी। और अब मेरी उम्र भी तकरीबन 26 साल हो चुकी है। मेरे लिए कई रिश्ते आते हैं, लेकिन मुझे अब पुरुषों पर से भरोसा उठ गया है और शादी का नाम सुनते ही मेरा दिल डर से कांप उठता है। और आपको क्या लगता है कि मुझे शादी कर लेनी चाहिए या फिर सारे पुरुष ऐसे नहीं होते? अगर मुझे फिर से धोखा मिला तो दोस्तों यह थी मेरी कहानी। और दोस्तों मैं आप लोगों को दिल से बहुत ही शुक्रिया देती हूँ। और दोस्तों अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो चैनल को लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों आप ये वीडियो मिलेंगे ऐसे ही अच्छे और नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।